नमस्का स्वागत करती हूँ आपका समचार एक्सप्रेस में मैं आपके साथ नेहा वर्मा सेहत के लिए सबसे अच्छा आहार माने जाने वाले सफेद दूद में मिलावट का कारो कारो बार चल रहा है मांग जादा और उत्पादन कम होने से मिलावट के मामले काफी बढ़ गए है मिलावटी दूद उभोकताओं की जेप पर डाका डालने के साथ स्वास्थे पर भी विपरीत असर डाल रहा है मानगरों में नकली दूद की आपूरती हो रही है यह गडबर जाला पैकेट वाले दूद में हो रहा है इसे उबालने पर पानी अलग हो जाता है और सफेद रंग का पदार प्लास्टिक की तरह सुकुड कर जम जाता है एसी ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रही है जिसमें अमूल का दूद गरम करते ही प्लास्टिक की तरह जम जाता है एक यूवक ने सोशल मीडिया पर इसका वीडियो वाइरल किया है युवक ने एक दुकान से नामी कमपनी अमूल का पैकेट वाला दूद खरीदा घर पहुँच कर उन्होंने दूद को पतीले में डाला और उबानने के लिए गैस चूले पर रख दिया महस दो मिनट गरम करने पर ही दूद में कुछ गडबर होने का अंदेशा होने लगा दूद में पानी और सफेद रंग का पदार्त अलग होने लगा सिर्फ चार मिनट में ही पानी पूरी धरे से अलग हो गया और सफेद रंग का प्लास्तिक जैसा पदार्त जम गया उन्होंने बताया कि दूद के रूप में जमा सफेद रंग का पदार्त यह इतना कठोर है कि इसे उंगलियों के सहारे उठाया जा सकता है यह तै है कि पैकेट में नकली दूद बेचा जा रहा है अब वह इसकी शिकायत खादे एवं ओश्डी विभाग के अधिकारियों से और दूद उत्पाधन करने वाले कम्पनी से करेंगे सोडा और अन्य दूसरी करदासाइनिक पदार्तों की मिलावट गंभीर बिमारियों का शिकार बना रही है डव्यू एच्चक को रिपोर्ट की माने तो भारत में मिलने वाला जादत और दूद मिलावटी है जो कैंसर जैसी बिमारी का शिकार बन सकता है एक और जहां महंगाई आस्मान छू रही है वही पैसा देने के बाद भी लोगों को बाजार में शुद समान नहीं मिल पा रहा है दैनिक जीवन में उप्योग होने वाली सभी चीजों में धलड़ने से मिलावट की जा रही है खाने से लेकर पीने तक की खादे सामगरी में मिलावट जारी है जिससे लोगों के स्वास्ते पर बुरा परभाव पड़ रहा है अधिक मुनाफ़ा कमाने के चक्कर में व्यवसाई लोगों को जहर बेच रहे हैं और वहें उनके स्वास्ते से खिलवार कर रही है बावजूत इसके प्रशासन और संबंदित अधिकारी इन मिलावट खोड़ों के खिलाफ कोई कारेवाही नहीं कर रहे हैं कल चार लीटर दूद लिया गया अमूल का जिसका जो है इसमें दिखाय जा रहा है कि 14 तारीक तक हम इस्तेमाल कर सकते हैं और इस पड़ा हुआ है कि 14 तारीक तक हिस्तेमाल कर सकते हैं और यह इसका जो है बार खोर्ट जीन इंचे जोह रहा कि cant वर यह हूं और यह जोड़े मैं डूजह है और आth से थोड़ा करके दिखाना कैसे हो रहा है और प्रूस पर धने जैसे प्लास्टिक हो जो है यह कितना स्वास्त के लिए हानिकारक है मलक कोई लोचा नहीं कुछ नहीं पूरा प्लास्टिक पी रहा है आदमी अमूल से एक्कम से काम ऐसी उम्मीद नहीं की जा सकती है प्रिपया इसे सेहर करें और जो है लोगों को जागरोग करें दूध नहीं पी रहे हैं लोग जहर पी रहे हैं और ऐसी कंपनियों को सजा मिलनी ही चाहिए पहले मैं यह वीडियो जो है इसको जो है अगर अगर इसको जो है अगर कंपनी ने इस्टेप नहीं उठाया तो मैं इसको जो है उनसाथ में ही फूड एंड सप्लाई में भी जाता हूं और और जगह भी सिकायत करता हूं विख्या पाने के लिए बेल इकन को खिक कर हूं तो लाइड शेर और शबूप्स्क्राइब करें हैंने वाद